Lebanon से बीते दिनों जो तस्वीरें सामने आई उससे हर कोई दहशत में है और Lebanon में अब हर कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का इस्तेमाल करने से डर रहा है। उनका ये कहना है कि पहले पेजर, वॉकी टॉकी और अब क्या Mobile फोन में ब्लास्ट होने वाला है, क्योंकि पेजर में हुए धमाके में कई लोगों की मौत हो गई। वॉकी टॉकी में जब धमाका हुआ तो लोग दंग रह गए और दुनिया देखते रह गई कि Lebanon में आखिर ये हो क्या रहा है। ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं ये 17 सितंबर की तस्वीर है। इन तस्वीरों ने पूरे Lebanon में कोहराम मचा कर रख दिया है। राजधानी बेरूत में ऐसी अफरा तफरी मची कि लोग दहशत में हैं और चंद मिनटों के अंदर पेजर में ब्लास्ट हो जाता है। अस्पतालों में अचानक सैकड़ों घायल पहुंचने लगते हैं और धमाकों से जख्मी कई लोगों की हालत बहुत ज्यादा खराब थी। दरअसल जो हुआ उसने सबको चौंका कर रख दिया। मंजर दिल दहला देने वाला था। आंखों के सामने ही ब्लास्ट पर ब्लास्ट हो रहे थे। Lebanon की राजधानी बेरूत के साथ कई शहरों में बुधवार को लगातार दूसरे दिन भी धमाके हुए और इस बार ब्लास्ट के लिए वॉकी टॉकी का इस्तेमाल। इसमें कम से कम 20 से ज्यादा लोग घायल हुए हैं और 450 से ज्यादा लोग घायल हुए हैं और 20 से ज्यादा लोग मरे हैं और मरने वालों के आंकड़े बढ़ भी सकते हैं। ईरान के समर्थन वाले संगठन Hezbollah के लड़ाके एक दूसरे से बातचीत के लिए पेजर और वॉकी टॉकी का इस्तेमाल करते हैं। Hezbollah इन हमलों के पीछे israel का हाथ बता रहा है। उधर इस मामले में यूएन सुरक्षा परिषद ने शुक्रवार को आपात बैठक बुलाई है। अगला पेजर कहां फटेगा? अगला पेजर बम किसके पास है? क्या पेजर के बाद Mobile फोन भी फटने का खतरा है? क्या पेजर धमाकों के बाद पश्चिम एशिया में ऐसा युद्ध होने जा रहा है जो गाजा से भी ज्यादा खतरनाक होगा? Lebanon ही नहीं, israel के हर दुश्मन देश में गुस्सा है और ये देश भड़के हुए हैं, क्योंकि पेजर में हुए करीब 3000 धमाकों के लिए israel को जिम्मेदार माना जा रहा है। netanyahu तो लगातार Hezbollah के खिलाफ युद्ध का बिगुल बजा रहे हैं। टाइम्स ऑफ israel की रिपोर्ट है कि Hezbollah के खिलाफ युद्ध की शुरुआत पेजर में धमाकों के साथ करने की तैयारी थी। यही israel की इंटेलिजेंस एजेंसी का मकसद था, लेकिन Hezbollah के एक सदस्य को इसके बारे में पहले ही पता चल गया, इसीलिए पूरा प्लान एक्सपोज होने से पहले ये धमाका करना मजबूरी बन गया। इस तरह के ऑपरेशन को आज से पहले कभी अंजाम नहीं दिया गया था। इन 3000 लोगों को एक साथ नुकसान पहुंचाया गया जो अपने बम और रॉकेट से israel को नुकसान पहुंचा सकते थे। अंतर्राष्ट्रीय न्यूज न्यूज एजेंसी रॉयटर्स ने Lebanon की सुरक्षा एजेंसी के हवाले से कहा कि israel की खुफिया एजेंसी मोसाद ने उन 5000 पेजर में विस्फोटक फिट कर दिए जिसका ऑर्डर कई महीनों पहले Hezbollah ने दिया था। दावा है कि मोसाद ने 6 इंच बाई 3 इंच के पेजर के अंदर एक विस्फोटक फिट किया जिसे किसी स्कैनर से भी डिटेक्ट करना मुश्किल है। पेजर के अंदर 5 ग्राम विस्फोटक फिट किया गया जिसने पेजर की बैटरी के साथ धमाका किया।
लेबनानी सुरक्षा विभाग का कहना है कि जिन पेजर के बैच में विस्फोट हुआ था, उन्हें Lebanon में Hezbollah को सौंपे जाने से पांच महीने पहले मोसाद ने रोक लिया था। उसी दौरान हर पेजर के अंदर विस्फोटक रखा गया था। द न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट है कि इजरायली खुफिया एजेंसी एजेंट्स इन pagers को Lebanon पहुंचने से पहले ही टेम्पर किया गया है और इसके बाद जो है इसके साथ छेड़छाड़ भी करने की बात सामने आ रही है। साजिश रची गई है। Lebanon की सुरक्षा एजेंसियों का दावा है कि इजरायली खुफिया एजेंसी मोसाद ने सप्लाई चेन में घुसकर pagers को मॉडिफाई किया, उन्हें Lebanon भेजे जाने से पहले उनमें विस्फोटक लगाए गए। ये घटना बेहद महत्वपूर्ण है। ये भविष्य में किसी भी इजरायली अभियान के दौरान गेम चेंजर साबित हो सकती है। Lebanon में हुए पेजर धमाकों में Hezbollah के एक सांसद अली अम्मार के बेटे की भी मौत हो गई है, जबकि ईरान के राजदूत मुज्तबा अमानी घायल हुए हैं। उनकी एक आंख की रोशनी जा चुकी है। इस केस में ईरान का सीधा दखल हो चुका है और अब इस हमले के बाद युद्ध का दायरा बढ़ने का खतरा भी है। Lebanon में पेजर वाले धमाकों की आंच अमेरिका पहुंचे, इससे पहले ही बाइडेन और उनके रक्षा मंत्रालय ने इस हमले से फौरन किनारा कर लिया। इसमें अमेरिका की कोई भागीदारी नहीं है, लेकिन फिर भी इस मामले पर हम लगातार नजर बनाए हुए हैं। पेजर एक ऐसा डिवाइस है जिसका इस्तेमाल कम्युनिकेट करने के लिए किया जाता है। पेजर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कि कुछ कुछ Mobile की तरह ही काम करता है और आज भी इसका इस्तेमाल होता है। ऐसा नहीं है कि भारत में इसका इस्तेमाल कभी नहीं हुआ, इसका इस्तेमाल भारत में भी हुआ है। इसके साथ ही कई और अन्य देश आज तक भी इसका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जब इन pagers का ऑर्डर दिया गया तो बीच में कहां छेड़खानी हुई इन pagers के साथ, आप ये समझ सकते हैं। और pagers में जब ब्लास्ट हुआ तो लोग देखते ही रह गए, क्योंकि इस तरह का धमाका कभी इससे पहले नहीं हुआ, ना ही इस तरह की साजिश किसी भी देश ने किसी और देश के लिए ऐसे रची है। हालांकि pagers तो pagers, लेकिन वॉकी टॉकी में भी हाल ही में धमाका हुआ जिसमें 20 लोगों की मौत हो गई है। आंकड़े बढ़ने की उम्मीद जताई जा रही है और 400 से ज्यादा लोग घायल हो गए हैं। वॉकी टॉकी भी कॉन्वर्जेशन के लिए, कम्युनिकेशन के लिए यूज किया जाता है। तो क्या अब Mobile phone की बारी है? सब डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं और साथ ही ये मामला न केवल सिर्फ Hezbollah और Lebanon तक रह गया है, बल्कि अमेरिका, israel ऐसे कई और भी देश हैं जो अब इस मामले में सामने आ रहे हैं। लेकिन देखना होगा कि अब अगला जो डिवाइस है वो कौन सा होता है और इस ब्लास्ट के पीछे कितने देशों में दुश्मनी पैदा होती है।